ऑलराइट, कैसे हो सब? उम्मीद करता हूँ बहुत ही अच्छे होगी। इस वीडियो के अंदर मैं Level 3 के एक लैब का सॉल्यूशन प्रोवाइड करने वाला हूँ। इस लैब्स का नेम होने वाला है APIs Explorer Qwik Start. काफी आसान लैब है। इसके अंदर हम लोग कर क्या रहे होंगे, एक बकेट क्रिएट करेंगे एंड उस बकेट के अंदर एक इमेज अपलोड करेंगे एंड उस इमेज को हम लोग पब्लिकली एक्सेसिबल दे देंगे। काफी आसान लैब है। स्टार्ट लैब पे सिर्फ क्लिक करना है, यहाँ पे क्रेडेंशियल मिल जाएगी। यहाँ पे मैं ऑलरेडी इस लैब्स को स्टार्ट करके रखा हुआ हूँ। यहाँ पे मुझे क्रेडेंशियल मिल गई है एंड मैं इस क्रेडेंशियल से लॉगिन कर लूंगा एंड इंटर हो जाऊंगा Google Cloud कंसोल के अंदर। ओके, तो मैं लॉगिन हो चुका हूँ एंड इंटर हो चुका हूँ Google Cloud कंसोल के अंदर। अब इधर आते हैं टास्क वन में हम लोगों को एक बकेट क्रिएट करना होगा। उसके लिए यहाँ पे एक यूनिक नेम आपको बकेट का देना होगा। तो यहाँ पे जिस भी प्रोजेक्ट आईडी को कॉपी करना है, यही नाम हम लोग रख रहे होंगे बकेट का। ओके, तो फिर इधर आना मेन्यू बार के अंदर, यहाँ पे आपको क्लाउड स्टोरेज मिलेगा। बकेट पे सिंपली क्लिक करना एंड एक बकेट आप लोगों को क्रिएट करना है। ओके, तो यहाँ पे आपको क्रिएट का एक ऑप्शन मिलेगा, सिंपली इस पे क्लिक करना एंड जो यहाँ पे नेमिंग की ऑप्शन आ रही है, यहाँ पे सिंपली पेस्ट कर देना अपनी प्रोजेक्ट आईडी। सिंपली कंटिन्यू करके स्क्रॉल करके नीचे आ जाना, इसको भी कंटिन्यू कर देना। अब स्क्रॉल करना है, स्टैंडर्ड टीयर ही रहने देना एंड इसमें एक चीज आपको करनी होगी, इनफोर्स पे जो है वो अनचेक करना है एंड यहाँ पे फाइन ग्रेन्ड आपको सिलेक्ट करना होगा। सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक करना एंड क्रिएट पे क्लिक करना, ये बकेट आपकी क्रिएट हो जाएगी। एंड अब इसके अंदर हम लोग जो है एक इमेज अपलोड कर रहे होंगे, तो सिंपली इमेज यहाँ पे ऑलरेडी दे रखा है इंस्ट्रक्शन के अंदर, तो यहाँ पे सिंपली इसको राइट क्लिक करके इमेज को सेव कर लेना एंड यहाँ पे इसका नेमिंग ये रखना होगा, ख्याल रखना डेमो इमेज जेपीजी करके, ठीक है। तो ये नेमिंग होना चाहिए। ओके, अभी इधर आते हैं, अपलोड फाइल पे सिंपली क्लिक करना एंड यहाँ पे मैं डाउनलोड कर चुका हूँ और इसको ओपन कर लेते हैं। एंड फिर इधर आते हैं, यहाँ पे जो डेमो इमेज डॉट जेपीजी करके इस नेम को सिंपली कॉपी कर लेना। फिर इधर आना, जब ये अपलोड हो जाए फिर थ्री डॉट पे सिंपली क्लिक करना, रीनेम पे सिंपली क्लिक करना एंड यहाँ पे इसके नेमिंग को सही से कर लेना। Okay, demo dash image dot JPG करके होना चाहिए। रीनेम पे सिंपली क्लिक करना एंड फिर रीनेमिंग कर लेना। अब ये इमेज अपलोड हो गया, अब इसको पब्लिकली एक्सेसिबल देना है, तो उसके लिए थ्री डॉट पे सिंपली क्लिक करना, एडिट एक्सेस पे सिंपली क्लिक करना एंड ऐड एंट्री पे सिंपली क्लिक करना, यूजर से सेट करके यहाँ पे पब्लिक कर देना and all users and reader होना चाहिए। ओके, एंड सिंपली यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना। अब ये इसकी पब्लिकली एक्सेसिबल हो चुकी है। सिंपली इस पे डेमो इमेज डॉट जेपीजी पे क्लिक करना, तो यहाँ पे आपको एक यूआरएल मिल जाएगी, ठीक है। इसको यहाँ पे यूआरएल को कॉपी करना, फिर इधर आते हैं इनकॉग्निटो विंडो में या फिर कहीं भी इसको पेस्ट करना, तो आपको ये इमेज दिख जाएगा, ठीक है। ये और दूसरे फोन से भी करोगे इस यूआरएल से तो वो भी आपको दिख जाएंगे। काफी आसान लैब है। अब यहाँ पे चेक माई प्रोग्रेस इसके अंदर टोटल थ्री है, तो सिंपली आना चेक माई प्रोग्रेस पे क्लिक करना, तो यहाँ पे आपकी टास्क कंप्लीट हो जाएगी। ओके, इधर आते हैं, फर्स्ट वाले पे क्लिक करते हैं, ब्लू टिक लग चुकी है, सेकंड वाले पे भी लग चुकी है एंड थर्ड वाले पे इधर आते हैं, चेक माई प्रोग्रेस पे सिंपली क्लिक करते हैं, इस पे भी यहाँ पे ब्लू टिक लग चुकी है। ओके, और इसके नीचे और कोई चेक माई प्रोग्रेस नहीं है, बस अपनी लैब कंप्लीट हो चुकी है। इन लैब पे करते हैं एंड ये लैब अपनी कंप्लीट हो चुकी है। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। चैनल पर नए हो तो Subscribe करना, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, कुछ भी इशू हो तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो। मिलते हैं इस तरह की वीडियो में, तब तक के लिए बाबा, टेक केयर और thank you.